Hello friends, how are you? Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Unacadem के प्लेटफॉर्म पे। हेलो फ्रेंड्स, हेलो एवरीवन, हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Mapping की क्लास। ये Mapping की सीरीज़ में ये तीसरी क्लास है जो कि, अ, UPSC CSE 2020 के प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए इसकी, इसका एक डिज़ाइन किया गया Unacadem के प्लेटफॉर्म पे। और इसमें उन सभी संभावित क्वेश्चंस पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं जो कि जिनके आने की संभावना या प्र-, प्रतिशतता बहुत ज़्यादा है। और ये जो क्वेश्चंस और आंसर की सीरीज़ है ये करंट और ट्रेडिशनल को मिला के है। करंट और ट्रेडिशनल को मिलाने का सिर्फ इतना सा सेंस हम लोग ले सकते हैं कि ये करंट और ट्रेडिशनल किस हिसाब से है कि अगर जैसे मान लीजिए चाओस, तो चायोस आइसलैंड जो है वो कहीं ना कहीं लोकेशन में देखेंगे तो ट्रेडिशनल है, लेकिन उस पर विवाद है और उन विवादों के मद्देनज़र अगर हम उस पर बात कर रहे हैं तो ये करंट का एक एस्पेक्ट बनता है। जैसे हम लोगों ने कल सेनाकाकू आइसलैंड पे बात की थी, तो वैसे ही सेनाकाकू आइसलैंड्स पे बात की थी, साउथ चाइना सी पे बात की थी, जापान पे बात की थी, चाइना पे की थी, ताइवान पे की थी। तो इसीलिए इस, इस सीरीज़ का नाम mapping with question answer current and traditional नाम दिया गया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि, अ, UPSC में आने वाले कल में UPSC में जो क्वेश्चंस होंगे उनमें से जो ये सीरीज़ का ये तीसरा चरण है और कल आखिरी चरण होगा, तो इन चार सीरीज़, इन चार, अ, जो हम लोगों ने चलाया एक एक घंटे की क्लास, इसमें से मुझे ऐसा उम्मीद है पूरी कि 5 से 6 क्वेश्चन जरूर डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके, अ, उसमें जो है रहेगा ही रहेगा। तो मैं आगे चलता हूं इसी के साथ जो है Mapping वाले पे। आप जैसा कि देख पा रहे हैं स्क्रीन पे अपने, crack UPSC CSE with India largest learning platform है ये। इंडिया लार्जेस्ट के साथ साथ वर्ल्ड लार्जेस्ट भी लर्निंग प्लेटफॉर्म है। आपसे उम्मीद करता हूं कि आप इसका सब्सक्रिप्शन ले लें। Uh, what will you get? Daily live classes आपको मिलेंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस मिलेगा, लाइव क्लासेस आप जैसे कि अभी मैं ले ही रहा हूँ, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस, uh, जैसे Geography, इकोलॉजी, डिजास्टर, इस तरह से आईआर, इंटरनल सिक्योरिटी, हर चीज़ पे आपको क्या मिलेगा, एक पूरा का पूरा कोर्स मिलेगा। और पूरा UPSC CSE में जो आपका मेंशन कोर्सेज है, जो भी मेंशन कोर्सेस है, मेंशन कोर्सेस हैं वो क्या होंगे आपको यहाँ पे इजीली आपको मेंशन कोर्स जो है वो इजीली आपको क्या होगा मिलेगा। आपको लाइव टेस्ट मिलेंगे, आपके ट्वे-, आपके सामने टेस्ट आएंगे, आपके सामने क्विजेस आएंगे, आप उनको सॉल्व करिए। अनलिमिटेड एक्सेस है, आप जो है इसको कर सकते हैं। उसके बाद मैं उम्मीद करता हूं कि आप Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करेंगे और मुझे आशा और उम्मीद दोनों है कि आपने कर रखा होगा। आगे चलते हैं अबाउट मी। मैं Mukul Dev, करंट अफेयर्स और Geography अपनी एक विशेषज्ञता है, Geography, इकोलॉजी, करंट अफेयर्स मैं 2013 से मैं ले रहा हूँ क्लासेस। सात साल के आठ साल का लगभग अनुभव है। यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन मेरा है। Teaching style, interconnectivity of topics है। आगे चलते हैं, prepare with hundred plus top educators. तो ये जो हंड्रेड top educators में हमारे सामने, आपके सामने स्क्रीन पे गुजर, सुदर्शन गुजर साहब होंगे, सुदर्शन गुजर साहब होंगे, मुदित गुप्ता साहब होंगे, अमन शर्मा साहब होंगे, अमन शर्मा साहब होंगे। तो ये सारे लोग जो है यहाँ पे, मृणाल पटेल साहब हैं, रोमन सैनी साहब हैं, आप इन सभी के साथ जुड़ सकते हैं। Access to India best just best educators is just a subscription away. आप इन सभी से जुड़ सकते हैं, खाली एक आपको लेना पड़ेगा सब्सक्रिप्शन। अगर आप देखें तो पूरा कॉम्प्रहेंसिव सिलेबस है, पॉलिटी का है, Geography का है, साइंस टेक का है, NCERT summary, art and culture, environment, optional courses, history, current affairs, Indian economy, practice strategy, answer writing courses, सारे के सारे यहाँ पे हैं। आप देखेंगे तो ये एक मंथ का तकरीबन आठ हज़ार, दो तीन का बीस, छः का छत्तीस और बारह का चौवालीस हज़ार रुपये है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे <clears throat> तो दो तरह के कोर्सेस हैं, एक प्लस है, एक आइकॉनिक है। चौवालीस हज़ार का कोर्स है जो कि अगर आप Mukul Dev कोड यूज़ करते हैं, जैसा कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप करेंगे, तो थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आपको देना होगा और ये दस परसेंट का ऑफ जो है आपको अप्लाई होगा जब आप Mukul Dev कोड यूज़ करेंगे। वहीं चौंसठ हज़ार जो है आपकी फ़ीस है चौबीस महीने की, और अगर आप जो है दस परसेंट ऑफ अप्लाई करते हैं तो सत्तावन हज़ार छः सौ रुपये। आगे बढ़ते हैं और अगर हम देखते हैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे तो प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट सीरीज मिलेगा, अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिलेगी, स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल मिलेगा। वहीं आइकॉनिक थोड़ा डिफरेंट है, पर्सनल कोच या मेंटर कह सकते हैं, डेली मेंस का क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस session भी आपको मिलेगा, स्टडी प्लानर भी हो जाएगा, पर्सनलाइज फीडबैक। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है पर्सनलाइज फीडबैक, क्योंकि आप कितना मतलब आपका डेवलप डेवलप कर रहे हैं आप, या आपका विकास कितना हो रहा है, इस बात को जो है वो क्या होगा, डे बाय डे का एक एनालिसिस होगा और ये एनालिसिस आपको क्या करेगा, फ़ायदा पहुंचाएगा। तो चलते हैं, एक Mukul Dev का ये कोड है, प्लीज़ अगर आप इसको कर सकते हैं तो ज़रूर करिए। नाइन्टी नाइन थाउजेंड का फीस है और ये जो है दस परसेंट ऑफ एटी नाइन थाउजेंड में आपका हो जाएगा। हम लोग चलते हैं Geography क्वेश्चन आंसर सीरीज में हम लोग लेते हैं जो अपना हमारा पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स, मतलब निम्नलिखित को सुमेलित करिए। आपको इंपॉर्टेंट पासेस दे रखा है आपके स्क्रीन पे, अगर आप देख पा रहे हैं तो इंपॉर्टेंट पासेस, और दूसरी तरफ दो है माउंटेन रेंज दे रखा है, माउंटेन रेंज दे रखा है।
एक तरफ दर्रों की बात की गई है, ये दर्रे हैं, और एक तरफ पर्वत श्रृंखलाओं की बात कर की गई है, पर्वत श्रृंखलाओं की बात की गई है, ये पर्वत श्रृंखला हैं और आपके सामने स्क्रीन पे है खैबर पास। देखिए पहला खैबर पास, खैबर पास किससे है? किरथर रेंज से है क्या? ये है। दूसरा बोलन पास सिक्किम हिमालय पे है क्या? नीति पास हिंदू कुश रेंज पे है क्या? तो ये इंपॉर्टेंट पासेस हैं, माउंटेन रेंजेस हैं, और ये इंपॉर्टेंट पास का इसलिए मैंने ये देखिए है तो ये ट्रेडिशनल, लेकिन करंट में लगातार खैबर पास भी बना रहा, बोलन पास भी बना रहा, और ये नीति दर्रा भी लगातार बना हुआ है। करंट की न्यूज़ में आप अगर चेक करेंगे तो पिछले सितंबर अक्टूबर से खैबर बोलन पे कई बातें हुई, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी लगातार बातें हैं, खैबर पे हैं, बोलन पे हैं, नीति पास पे हैं। इसीलिए इस इंपॉर्टेंट पासेस को मैंने लिया और हम हमारी पूरी टीम ने लिया और माउंटेन रेंजेस लगा, माउंटेन रेंजेस के साथ इनको सुमेलित कराने का एक क्वेश्चन बनाया गया। Which of the pair given above is are correctly match, निम्नलिखित में से कौन सा जो सुमेलित है, मतलब सही है। तो यहाँ पे इज आर करेक्टली मैच की बात की गई है और इज आर करेक्टली मैच पे क्या केवल एक है या दो और तीन है या सी एक दो है या नन, इनमें से निम्नलिखित में से कोई नहीं है। आपके पास टाइम अभी स्टार्ट होता है और जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ लोग जुड़ रहे हैं, मैं उनका वेलकम करना चाहता हूँ जो लोग अभी जुड़ रहे हैं मुझसे। वेलकम टू Unacademy चैनल, और जिसमें बिगनर्स टू मास्टर का चैनल है बी टू एम पे मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ। Mukul Dev एक बार फिर से हम लोग क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस session पे जा रहे हैं और ये प्रैक्टिस session के साथ साथ अपनी जानकारी को इन्हेंस करने का सबसे बड़ा साधन है। हम अपना प्रैक्टिस session भी कर सकते हैं, जानकारी को इन्हेंस कर सकते हैं और हम क्या-क्या देख सकते हैं इन चीज़ों पे। तो ये है इंपॉर्टेंट पासेस माउंटेन रेंजेस पे क्वेश्चन है, which of the pairs given above are correctly matched. पहला है, दो तीन है, एक दो है, नन है। अब हम लोग चलते हैं आगे की ओर, तो आंसर देखें तो आंसर क्या आ रहा है, नन आ रहा है, आंसर कोई भी नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अब हम लोग चलते हैं आंसर की ओर, तो यहाँ पे किरथर रेंज पे है, नहीं किरथर रेंज पे नहीं है। जो खैबर पास है आपके सामने, आपके उस पे देखिएगा, तो जो खैबर पास है वो कहाँ पे है, ये सफ़ेद कोह माउंटेन का पा-, पार्ट है, ये हिंदू कुश का भाग है। सफ़ेद को, ये जो खैबर पास है, खैबर पास या खैबर दर्रा जिसको कहा जाता है, दर्रा कहा जाता है, ये दर्रा क्या है, ये आवागमन के साधन होते हैं, आवागमन के साधन होते हैं, साधन होते हैं। किसके साधन होते हैं, खाली मनुष्यों के लिए होते हैं क्या, फॉर ह्यूमन ओनली? नहीं, ये ह्यूमंस के लिए नहीं, ये ह्यूमंस के साथ साथ बहुत सारा एयर भी यहाँ से मूव करता है। ये एयर के मूवमेंट का बहुत बड़ा साधन है। इंडिया पे आएंगे तो हम, हम लोग ये जानेंगे कि ये क्यों है ऐसा। सफ़ेद कोह माउंटेन्स पे है बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान, तो ये एक फैक्ट आप लोग थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये उन बच्चों के लिए है जो खोजी फैक्ट ढूंढते रहते हैं, तो ये खोजी फैक्ट है। हालांकि UPSC का खोजी फैक्ट से कहीं कोई लेना देना नहीं है, वो खोजी फैक्ट्स पे नहीं जाता है, वो जाता है उन फैक्ट्स पे जिन फैक्ट्स की वजह से कहीं ना कहीं क्या है, कहीं कोई इकोनॉमिकल इश्यूज बन रहा है, कहीं ना कहीं कोई क्या इकोलॉजिकल इश्यूज बन रहा है, कहीं ना कहीं सोशोलॉजिकल इश्यूज बन रहा है, कहीं ना कहीं कोई लीगल इश्यूज बन रहा है। तो इस तरह के यूज पे UPSC क्वेश्चंस उठाता है, ना कि खोजी फैक्ट्स पे उठाता है। तो प्लीज आप खैबर पास, तो खैबर पास इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि सदियों से ये पास जो है हिंदुस्तान के लिए, हिंदुस्तान का पहले पहले अगर आप देखेंगे कि लार्जन जो इंडिया कॉन्टिनेंट था वो इंडिया, इंडिया कॉन्टिनेंट का हिस्सा था खैबर पास। तो ये खैबर पास कहाँ पे है? तो बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान है। ये जो सफ़ेद को माउंटेन दिख रहा है ये किसकी रेंज है? हिंदुस्तान कुश की रेंज है। और अगर आप खैबर पास को देखने की कोशिश करेंगे, मैप्स, मैप में अगर देखेंगे तो ये एरिया देखिए मैं लोकेट कर रहा हूं आपके लिए, ये लो एरिया लोकेट कर रहा हूं, ये खैबर पास का एरिया है। और इसी एरिया खैबर पास के एरियाज में ये क्या है, ये यहाँ पे है। आप देखिए ये इंडिया का एरिया है, ये पाकिस्तान है और ये अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सीमा पर जो पास है, जिस पास से होकर, जिस पास से होकर मोहम्मद गजनवी आया था, जिस पास से होकर मोहम्मद, जिसे अभी हम इस पे चर्चा करते हैं, पहले खैबर पास पे बता दें आपको कि खैबर पास है, ये हिंदू कुश माउंटेन है, हिंदू कुश माउंटेन का एक भाग है, हिंदू कुश माउंटेन का भाग है सफ़ेद कोह, सफ़ेद कोह माउंटेन है और इस सफ़ेद कोह माउंटेन पे स्थित है। तो सफ़ेद कोह का हो सकता है नाम न ले, वो, वो हिंदू कुश ही नाम ले, तो हाँ हिंदू कुश पे स्थित है। ये क्या करता है, अफगानिस्तान को पाकिस्तान से जोड़ता है। तो अफगानिस्तान को पाकिस्तान से जोड़ता है। एक पास इस, इसके साथ बहुत इंपॉर्टेंट वो है कि ये स्ट्रेटेजिक मिलिट्री पास है, स्ट्रेटेजिक मिलिट्री पास है। अब स्ट्रेटेजिक मिलिट्री पास का मतलब आप समझिएगा कि ये क्या है, ये बहुत ज़्यादा यहाँ से मिलिट्री का मूवमेंट है, ये मिलिट्री का मूवमेंट है। मिलिट्री का मतलब आर्मी का मूवमेंट है। ये आर्मी का मूवमेंट अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो आपको ऐसा नहीं है कि ये आज आर्मी का मूवमेंट है, ये सदियों से, मतलब आप अगर इतिहास के पन्नों को अगर पलटेंगे तो आप ये पाएंगे कि मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद, मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गजनवी भारत पर आक्रमण करता है। ये आक्रांता है जो भारत की सरजमी पर आया था मोहम्मद गजनवी। ये मोहम्मद गजनवी भी इसी रास्ते से खैबर पास के दर्रे से आता है। वहीं मोहम्मद गोरी का नाम, अफगान का नाम आप लोगों ने सुना होगा, मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी, ये नाम आप सुने होंगे, इतिहास के पन्नों में नाम दर्ज हैं। जो लोग भी इतिहास की तैयारी किए होंगे या जो लोग भी अभी अभी एग्जाम जिनको देना है तो गजनवी और गोरी पे उन्होंने पढ़ाई जरूर की होगी। तो मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गोरी ये इसी रास्ते से आए। इवन then जो भारत पर मंगोलों का आक्रमण, आक्रमण हुआ, जो तुर्की मंगोलों का आक्रमण होता है, जो तुर्की मंगोलों का आक्रमण होता है, तुर्की मंगोलों का आक्रमण होता है, वो कहाँ किस पास से होता है? वो खैबर दर्रे से ही होता है, वो खैबर दर्रे से ही होता है। इसको हिंदी में मैं लिख देता हूँ, वो खैबर दर्रे से ही होता है।
और इस खैबर दर्रे से ही ये मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गोरी और ये मंगोलिया। तो ये तो एंशियंट टाइम की बात हो गई, एंशियंट टाइम की। अगर हम वर्तमान कॉन्टेक्स्ट में देखें, अगर हम अभी देखें, प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में देखें, प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में देखें, प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट का मतलब है वर्तमान का, वर्तमान में देखें तो आप लोगों को पता होगा कि अफगानिस्तान का ये बेल्ट क्या है, तालिबान अफेक्टेड बेल्ट है, तालिबान अफेक्टेड बेल्ट है ये। और जो नाटो की सेना है पूरा, नाटो की, इस नाटो की सेना का जो आवागमन का रास्ता है, क्योंकि ये अफगानिस्तान क्या है, लैंडलॉक है, तो इस एरिया से, खैबर पास से ही वो कहाँ, पाकिस्तान की एरियाज में और इस एरियाज में इनका मूवमेंट कहाँ से होता है, इस एरिया से होता है। अब आप ये समझ चुके होंगे कि स्ट्रेटजिक मिलिट्री पास क्यों कहा गया फॉर सेंचुरीज। सेंचुरीज इसलिए कहा गया क्योंकि कहीं ना कहीं गजनवी, गोरी, तुर्की, मंगोल का आक्रमण भारत पे इसी से हुआ। आज भी नेटो, नाटो की सेना जो यूज कर रही है वो खैबर दर्रे को यूज कर रही है। अब हम लोग चलते हैं इसके एक अलग पॉइंट्स पे। तो Khyber pass become a critical part of the Silk Road. अब जरा समझिएगा, ये सिल्क रोड, सिल्क रोड पे बात की गई है कि ये सिल्क रोड, जो सिल्क रोड पे अभी इस पे हम मैं थोड़ा सा और आपको अपडेट करता हूं अभी चीजों को। सिल्क रोड जो है ये इसी पास से होकर सिल्क रोड जाता था, इसी पास से होकर सिल्क रोड जाता था, मतलब जो सिल्क रोड है इसी पास से होकर जाता था। अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं सिल्क रोड के बारे में। तो सिल्क रोड के बारे में देखने के पहले हम थोड़ा सा एक चीज मैं आपके सामने ड्रॉ कर देता हूं। यहाँ पे, यहाँ पे मैं आपके सामने ड्रॉ कर देता हूं वन बेल्ट, या सॉरी ये वन रोड वन बेल्ट है, ठीक है, वन बेल्ट वन रोड कर लिख देता हूं मैं। ये basically one road one belt है। वन रोड वन बेल्ट ये किसकी पॉलिसी है? ये चाइना की पॉलिसी है, चाइना की पॉलिसी है। अब मेरी बात ध्यान से समझिएगा थोड़ा सा। ये इसका एक रूट है सिल्क रूट है। ये बना कैसे, ये देखिएगा वन बेल्ट वन रोड के कंपोनेंट्स क्या हैं। तो एक सिल्क रूट है, जो सिल्क रूट है उसके दो कंपोनेंट्स हैं। एक एंशियंट सिल्क रूट है, एंशियंट मतलब प्राचीन, प्राचीन रेशम मार्ग, रेशम मार्ग है, प्राचीन रेशम मार्ग है। अब ये जो प्राचीन रेशम मार्ग है इसी को एंशियंट सिल्क रूट बोलते हैं, सिल्क एंशियंट सिल्क रूट है। जो दूसरा एरिया है इसका वो मैरीटाइम सिल्क रूट है, मैरीटाइम सिल्क रूट है। अब ये जो प्राचीन रेशम मार्ग है, ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, प्राचीन रेशम मार्ग और मैरीटाइम, ये मैरीटाइम तो अभी की संकल्पना है, अभी इसको बनाने की बातचीत चल रही है, ये वर्तमान की संकल्पना है। लेकिन ये जो प्राचीन रेशम मार्ग था, ये प्राचीन रेशम मार्ग एग्जिस्ट करता था। हान वंश जो वहां पे चाइना में हान वंश था उस समय ये एग्जिस्ट करता था। अब जरा मैं आपको सिल्क रूट पे बताता हूं पूरी कहानी।
सिल्क रूट पे पूरी की पूरी एक सेकंड बस आप लोग थोड़ा सा बने रहिएगा। हाँ, सिल्क रूट पे पूरी कहानी मैं आपको डेवलप कर देता हूं। ये सिल्क रूट आप ले लीजिए, सिल्क रूट। ये सिल्क रूट था क्या बेसिकली, जो एंशिएंट वाला है, ये जो एंशिएंट पे मैं बात कर रहा हूं, ये एंशिएंट पे, ये वेस्ट का एरिया है, वेस्ट, और ये है, ये है ईस्ट, ये है ईस्ट। वेस्ट का जो है वो आप यहां पे आ जाइए, ये यहां पे आ जाइए, यहां पे कैडीज, स्पेन। और ईस्ट का आप लोग यहां पे आ जाइए, ईस्ट का एरिया आप आ जाइए, संघाई। तो संघाई से लेके, ये देखिए मैं जो रास्ता यूज कर रहा हूं, संघाई से लेके टर्की इस्तेमाल होते हुए ये जो एरिया है पूरा, ये यहां तक ये एरिया, इसी को क्या कहा गया, इसी को सिल्क रूट कहा गया। और ये कैसा सिल्क रूट है, एंशिएंट सिल्क रूट है। अब ये वेस्ट का है और ये ईस्ट का एरिया है। ये क्या है, ये आपस में क्या है, वेस्ट और ईस्ट की क्या है, ये ये संपर्क है, संपर्क है। संपर्क का मतलब है कनेक्टिविटी है, कनेक्टिविटी है। और ये जो कनेक्टिविटी है वो कैसी है, किसको लेके है, तो ये कमर कनेक्टिविटी कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स को लेके है, इकोनॉमिक्स को लेके है। इकोनॉमिक्स का मतलब व्यापारिक है, व्यापारिक है। यहां पे होता था सिल्क, और ये सिल्क जो है इन्हीं रास्तों से होकर क्या होता था, जाता था। तो ये व्यापारिक है। व्यापारिक के साथ साथ क्या है, ये कल्चरल रूट है, ये कल्चरल रूट है। कल्चरल रूट का मतलब क्या होता था, दार्शनिक, जितने बड़े दार्शनिक थे उनका आदान प्रदान होता था, आदान प्रदान होता था, वस्तुओं का आदान प्रदान होता था। इस तरह से ये सांस्कृतिक मार्ग है। खाने पीने का आदान प्रदान होता था, बहुत सारी चीजों का, रेशम का आदान प्रदान होता था। तो एंशिएंट सिल्क रूट क्या है, वेस्ट और ईस्ट की कनेक्टिविटी थी। ये वेस्ट और ईस्ट की कनेक्टिविटी मतलब संघाई से लेके कैडिस तक था। मतलब अगर आप देखें तो यहां पे क्या है, अटलांटिक ओशन है। ये कौन सा ओशन है, ये वाला पैसिफिक ओशन। तो अटलांटिक ओशन को पैसिफिक ओशन और मेडिटेरियन ओशन से जोड़ने वाला मार्ग था। तो उस तौर पे सिल्क रूट को क्या है, एंशिएंट सिल्क रूट था। और ये इतना बड़ा रूट था। इसमें आप देखेंगे तो पूरा का पूरा एशिया शामिल हो रहा है, मिडिल एशिया पूरा शामिल हो रहा है, यूरोप पूरा शामिल हो रहा है। तो ये बहुत बड़ी बात थी। तो अब ये one belt one road initiative के अंतर्गत चाइना की पॉलिसी क्या है कि प्राचीन रेशम मार्ग को फिर से क्या करना है, जीवंत करना है, जीवंत करना है। मतलब इसको क्या करना है, इसको, इसका पुनरुद्धार करना है। पुनरुद्धार का मतलब क्या होता है, मतलब वापस इसके एग्जिस्टेंस को क्या करना है, बढ़ाना है, एग्जिस्टेंस को बढ़ाना है। वहीं मैरीटाइम सिल्क रूट आप देख रहे होंगे, देख रहे होंगे, मैरीटाइम सिल्क रूट आप देख रहे होंगे, मैरीटाइम सिल्क रूट आप देख रहे होंगे इस एरियाज में, ये मैरीटाइम सिल्क रूट। अब मैरीटाइम सिल्क रूट की जो संकल्पना है वो कहां से देखिए, ये देखिए संघाई होते हुए, फिजोई होते हुए ये पूरा का एरिया जो है वो कवर कर रहा है। जकार्ता, कुआलालंपुर, कुआलालंपुर होते हुए, कुआलालंपुर होते हुए, कुआलालंपुर होते हुए ये पूरा एरिया देख रहे हैं आप। यहां से ये इसका, इसमें कोलकाता को भी शामिल करना है, यहां पे हम्बनटोटा है श्रीलंका के पास, इसको भी लेना है। यहां से होते हुए अफ्रीका की कनेक्टिविटी नैरोबी केनिया होते हुए यहां पे इस एरियाज में आना है, इस एरियाज में आना है। और यहां पे रेड सी होते हुए, रेड सी होते हुए इजिप्ट की राजधानी कैरो होते हुए, मेडिटेरियन सी होते हुए इटली, इटली से फिर जो है वेनिस, वेनिस का यहाँ पे इसको क्या मिल जाएगा, इनर वाटर वेज मिल जाएगा। और इस इनर वाटर वेज का यूज करके और, अ, मतलब इनर वाटर वेज का भी यूज करके और रोड का भी यूज करके ये पूरा मास्को, यूक्रेन, ये पूरा एरिया ये कवर करना चाहते हैं। तो ये मैरीटाइम सिल्क रूट हो गया। One belt one road initiative, China policy, silk route, उसमें प्राचीन भी है, मैरीटाइम भी है, प्लस यहां पे सीपेक भी है, सीपेक भी है, China Pakistan economic corridor, corridor. ये देखिएगा चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर कहां पे है, तो आप देख रहे हैं ये चाइना का एरिया है, यहां पे ये यहीं से होके ये आएगा और यहां तक आएगा, ये पूरा, ये पूरा एरिया, ये, ये पूरा एरिया क्या है ये। तो ये one belt one road, road initiative की हमने बात की, इसमें सिल्क रूट की बात की। सिल्क रूट के बाद ये कैसे प्राचीन रूट है, इस सिल्क रूट का मतलब क्या है, वेस्ट और ईस्ट की कनेक्टिविटी, क्या खाली व्यापारिक नहीं, व्यापारिक के साथ साथ दार्शनिक भी है। ये कल्चरल रूट भी था, इकोनॉमिकल रूट भी था, और ये इकोनॉमिकल और कल्चरल रूट का ये है। आखिर आखिर नीड क्या है, क्या जरूरत है, नीड क्या है, चाइना इस पॉलिसीज पे जा क्यों रहा है? तो इस यहां थोड़ा सा याद रखिएगा इस बात को कि अगर आप इस पूरे बड़े एरिया को देख पा रहे हो, ये पूरा रशिया यहां से लेके चाइना या इंडिया, ये पूरा ये एरियाज को वो कवर करना क्यों चाहता है, क्योंकि वो देख रहा है कि 55% जो है, लगभग लगभग 55% वर्ल्ड की जो जीडीपी है वो ये इन्हीं देशों से आ रही है, इस एरिया से आ रही है, इस यही एरिया से आ रही है। तो वो इन एरियाज को क्या करना चाहता है, वो कवर करना चाहता है, क्योंकि वो कैसा है, मैन्युफैक्चरिंग हब है। और मैन्युफैक्चरिंग हब है चाइना क्या है, यहां पे चाइना को अगर हम देखें तो ये मैन्युफैक्चरिंग हब है, मैन्युफैक्चरिंग हब है, ये प्रसंस्करण मतलब उद्योगों का हब है। और इस उद्योगों के लिए क्या चाहिए उसको, उसको चाहिए बाजार, और ये दुनिया उसको क्या है, बाजार दिखेगी। ये बाजार कब होगा, जब कनेक्टिविटी बढ़ेगी। 55% जो है वर्ल्ड की जीडीपी का एरियाज जो है वो यही है। दूसरे अगर वो देखें तो 70% पॉपुलेशन, मतलब यहाँ पे क्रय करने की क्षमता इन्हीं के पास है। पॉपुलेशन मतलब मार्केट 70% के आसपास पॉपुलेशन जो है इसी एरियाज में क्या है, संकेंद्रित हैं, कंसंट्रेट हैं, कंसंट्रेट हैं या संकेंद्रित हैं, संकेंद्रित हैं। मैं अपने हिंदी के सभी छात्रों से मुखातिब होकर ये बात कहना चाहता हूं कि प्लीज मेरे अंग्रेजी के टर्म को आप लीजिए, क्योंकि it is very important in UPSC exams, क्योंकि आप लगातार देख रहे हैं कि हिंदी माध्यम का रिजल्ट जो है वो नीचे जा रहा है। नीचे इसलिए नहीं जा रहा है <coughs> कि आपके अंदर मेहनत की कमी है, आपके अंदर ज्ञान की कमी है, या आपकी किताबों में ज्ञान कम है। कई बार ये देखने को मिलता है कि हम क्वेश्चंस को जो है, जो हिंदी में क्वेश्चंस हैं और जो अंग्रेजी में क्वेश्चन है, दोनों के सेंस में ही बहुत अंतर है। तो इसीलिए अंग्रेजी के सेंस को मान्यता लेते हुए, तो इसीलिए कंसंट्रेट या इस तरह की जो मैं शब्द कहता हूं हिंदी में बार-बार बोल रहा हूं उसका, प्लीज आप लोग उस पर फोकस करिएगा। ये मैं यहां पे डिस्कस कर रहा हूं कि क्या जरूरत है पूरा one belt one road initiative बनाने की। 55% वर्ल्ड जीडीपी का है, 70% के आसपास आपको ये पॉपुलेशन दिखेगा। अगर आप वर्ल्ड का खाली 75% अगर देखेंगे एनर्जी की एरिया, जहां पे एनर्जी, एनर्जी का मतलब ऑयल का एरिया, गैस का एरिया, तो ऑयल और गैस का सबसे ज्यादा जो कंसंट्रेटिंग जोन है, कंसंट्रेटिंग जोन है, जो कि प्रोड्यूसर भी हैं, सबसे ज्यादा प्रोड्यूसर हैं, मतलब निकालते भी हैं, और जिनके पास क्या है, अपना प्रोड्यूसर के साथ साथ रिजर्व भी इनके पास सबसे बड़ा है, रिजर्व मतलब यहां पे ये एरियाज जो हैं प्रोड्यूसर रिजर्व्स के हैं ऑयल और गैस। तो मतलब अगर ये एरिया चाइना कवर कर लिया तो 21वीं शताब्दी किसकी होगी, उसकी होगी। याद रखिएगा, एक कथन, बहुत बड़ा कथन है, जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है वो एशियन, एशियन सेंचुरी है, एशियन सेंचुरी है। मेरी ट्वेंटी फर्स्ट जो सेंचुरी है वो एशियन सेंचुरी है, वो एशियन सेंचुरी है। और ये जो एशियन सेंचुरी है ट्वेंटी फर्स्ट, इसमें जो लीड करने वाले देश हैं, मतलब जो नेतृत्व करेंगे, नेतृत्व करेंगे, वो कौन से हैं? चाइना पे लोगों की निगाह है और इंडिया है, यही दो देश हैं। तो ये जो एशियन सेंचुरी है, इस एशियन सेंचुरी ट्वेंटी फर्स्ट को एशियन सेंचुरी, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लिए जो पूरा उसका एक अपना vision document of an China है, विजन डॉक्यूमेंट ऑफ चाइना में वो चाइना चाहता है कि पूरे इस एरियाज को वो कनेक्ट रखे। और याद रखिएगा, एक बहुत बड़ा मेरा मतलब आप वो ले लीजिए, दर्शन ले लीजिए, या याद रखिएगा इस चीज को, अंग्रेज क्यों दुनिया में हावी हुए, अंग्रेज इस पूरे दुनिया में उन्होंने क्यों हावी हुए, क्योंकि उन्होंने रास्तों की खोज की, रास्तों की खोज की है।
और इन रास्तों की खोज के कारण पूरा विश्व उनका गुलाम रहा है, एक लंबे समय तक रहा है। मतलब ऐसा नहीं कि 10-5 साल, तकरीबन पूरे कॉन्टिनेंट में कम से कम 100-200 सालों की गुलामी सभी ने झेला। इसलिए झेला क्योंकि उनको खोज थी रास्तों की और वो रास्ता निकालते थे। तो जिस आदमी में भी, जैसे हम, अगर आप में ये खोज है, रास्तों की खोज आपकी, आपको करना है तो आपको मिलेंगे तमाम लोग, आप UPSC कर लेंगे। तो इसी तरह से इन लोगों को, अंग्रेजों को खोज थी रास्तों की और उन रास्तों की वजह से ये कभी भी अंत नहीं हुआ, कभी भी सूरज इनका ढलता ही नहीं था। आज उसी कल्चर को लेके चाइना भी जा रहा है कि उसको रास्तों की खोज है और इन रास्तों की खोज वो एंशिएंट मैरीटाइम, एंशिएंट से कर रहा है, प्राचीन से कर रहा है, सीपेक से कर रहा है। तो ये पूरी कहानी मैंने आपके लिए बात कर दी और ये कहानी की शुरुआत मैंने आपके लिए क्यों की, तो उसके लिए सबसे बड़ा रीजन मैं आपको बताता हूं कि ये खैबर पास और खैबर पास में ये जो सिल्क रोड था, ये सिल्क रोड पे इसीलिए मैंने आपको एक छोटा सा डेमो दिया, इसलिए दिया क्योंकि UPSC का, UPSC का अनप्रेडिक्टेबल सर्विस कमीशन है। अनप्रेडिक्टेबल का मतलब होता है आप उसको इतना इजी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि कहां से क्वेश्चन आ जाएगा। अगर हम होलिस्टिक जानकारी रखेंगे, एक सिंपल सी जानकारी, एक सिंपल सा क्वेश्चन फेंक के कि हाँ ये ठीक है, ये सही है, ये गलत है, नहीं हो पाएगा। एकदम क्लियरली है। ये तब हो पाएगा, ये तब बेहतर ढंग से हम कर पाएंगे जब हमको कम से कम उस पे दो चार जानकारी हो, क्योंकि सिंगल फॉर्म में तो क्वेश्चन आता ही नहीं है, बड़े फॉर्म में होता है। तो यहां पे मैंने आपके साथ ये चर्चा कर दी। अब चलते हैं बोलन पास की तरफ। तो अगर आप बोलन पास को देखें, ये बोलन पास है, ये वाला एरिया बोलन पास का है, ये खैबर है, यहीं पे बोलन पास है, ये वाला एरिया, ये बोलन पास का एरिया है। यहाँ पे देखिए क्वेटा का एरिया है, ये, ये एरिया है बोलन पास का। खैबर पास थोड़ा सा ऊपर है, बोलन पास, बोलन पास जो है वो कहाँ पे है, इंपॉर्टेंट नेचुरल गेटवे है, किसके बीच में, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में ये नेचुरल गेटवे है। ये कनेक्ट करता है सीबी को क्वेटा से कनेक्ट करता है। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको अगर स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे तो मैं लगातार टिक मार्क कर रहा हूँ, क्वेटा, क्वेटा को सीबी से कनेक्ट करता है। अहमद शाह दुरानी, ये अहमद शाह दुरानी अफगान किंग था, हो सकता है आपके सामने ये सवाल देखने को मिल जाए UPSC में। अहमद शाह दुरानी जो भारत में इसी बोलन पास से आया था, हो सकता है पास दे दे और इन्वेड, इन्वेडर्स का नाम दे दे। इन्वेडर्स का मतलब है आक्रामता, आक्रामता या आक्रांता। तो ये जो दर्रे हैं आक्रांताओं का आने का पूछ ले तो दर्रे, किस दर्रे से कौन आक्रांता आया, तो अहमद शाह दुरानी जो है, अहमद शाह दुरानी जो है वो किस दर्रे से आ रहे हैं, तो वो बोलन पास से आ रहे हैं। बोलन पास की मैंने आपको लोकेशन क्लियर कर दी कि कहाँ पाया जाता है, और फिर वो क्वेटा से लेके स्वीबी तक जोड़ने का एरिया है। ये बलूचिस्तान वाला एरिया है, बलूचिस्तान प्रोविंस, याद रखिएगा जो बलूचिस्तान है वहां पे फ्रीडम फाइटर्स, वहां के फ्रीडम फाइटर्स ये मांग कर रहे हैं कि बलूचिस्तान को अलग किया जाए। कई लोगों का तो ये कहना है कि जो सीपेक है वो इसीलिए है कि <clears throat> Balochistan जो एरिया है पाकिस्तान का, अभी वर्तमान में पाकिस्तान का है, लेकिन ये जो एरिया है वो क्या है, वो पाकिस्तान का रूर है, पाकिस्तान का रूर एरिया है। जैसे हिंदुस्तान का रूर क्या है, छोटा नागपुर का पठार है। छोटा नागपुर का पठार क्या है, हिंदुस्तान का रूर है। इंडिया, इंडिया का रूर अगर पूछा जाए, रूर का मतलब यहाँ पे सिर्फ इतना है कि मिनरल बेल्ट है, मिनरल बेल्ट है। तो ऐसा मानना है कि जो बलूचिस्तान का एरिया है वो क्या है, पाकिस्तान का मिनरल बेल्ट है। और सीपेक के पीछे लोगों का ये दावा है, या लोग ऐसा सोचते हैं, या तमाम आर्टिकल कवर कर चुके हैं कि सीपेक इसलिए लाया जा रहा है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर इसलिए किया जा रहा है कि बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा मिनरल है और इस मिनरल को पाकिस्तान के बस की बात नहीं है कि वो निकाल पाए, इसलिए उसके बस की बात नहीं है निकाल पाए, क्योंकि वहां पे उसके पास ना रिसर्च है, ना टेक्नोलॉजी है, ना पूंजी है। और चाइना को चूंकि इन एरियाज की जरूरत है, क्योंकि उसको नए मिनरल्स चाहिए, उसको मिनरल्स चाहिए क्योंकि वहाँ उसके यहाँ इंडस्ट्री है, उसको रॉ मटेरियल देना है, तो वो वहां पे क्या करे, वो वहां से निकाले और अपने यहाँ पे ले जाए। इसीलिए वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बना रहा, बना रहा है, ताकि वो वहां से मिनरल निकाले, अपनी इंडस्ट्री को दे। और इससे पाकिस्तान को क्या फायदा होगा कि उसकी जीडीपी जीएनपी नाम की कोई चीज ही नहीं है वहां पे, ऐसे ही देश चल रहा है भगवान भरोसे बस जो है। तो वो जो देश है उसको कम से कम चाइना कुछ क्या कर देगा, रोड बना के दे देगा, रेल बना के दे देगा, उसको कैसा नेटवर्क कनेक्टिविटी कुछ जो है कुछ टावर्स लगा के दे देगा, और इस तरह से कुछ उसको जो है क्या मिल जाएगा, कुछ पैसा मिल जाएगा जिससे वो अपने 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 देश को संभाल पाए। तो ये कुल मिला के कहानी है। इस तरह का तमाम आर्टिकल आपको हिंदू में देखने को मिलेगा। एक हम लोग चलते हैं, बोलन पास तो हम लोगों ने देख ही लिया, नीति पास को हम लोग देखते हैं। नीति पास, तो नीति पास वहां पे अगर हम लोग ऑप्शंस में देखे थे कि नीति पास क्यों गलत था, तो नीति पास वहां पे बोल, वहां पे क्या बोला गया था, तो वहां पे बोला गया था कि हिंदू कुश पे है। नहीं, वहां पे अगर मैं क्वेश्चंस को फिर से ले लूं जरा, तो वहां नीति पास को, हाँ हिंदू कुश पे ही बोला गया था। पाक, नीति पास हिंदू कुश पे नहीं है, हिंदू वो किस पे है, वो उत्तराखंड स्टेट पे, साउदर्न स्टेट पे, यहाँ पे है। नीति पास का संबंध हिंदू कुश से नहीं है, हिंदू कुश इधर है, पाकिस्तान की तरफ है, पाकिस्तान की तरफ है। ये यहाँ, ये दूसरी, ये हिमालय के रेंज पे है, ये हिमालय के रेंज पे है, यहाँ पे उत्तराखंड स्टेट में है। और इसके बाद ये जो नीति पास है ये उत्तराखंड स्टेट में है। It is close to Chinese border, ये चाइनीज बॉर्डर के एकदम काफी करीब है। <clears throat> नीति जो है वो लास्ट विलेज है in the valley before the border with south Tibet. Tibet के दक्षिणी हिस्से में सबसे अंतिम बिंदु पर जो गांव है उसको कहते हैं नीति, और नीति पास है। इसी नीति पास से होकर जो लोग कैलाश मानसरोवर की यात्रा करते हैं, कैलाश मानसरोवर की यात्रा इसी नीति पास से होती है। और चाइना का टेंशन देखते हुए, चाइना से जो इंडिया के टेंशन थे उस टेंशन को देखते हुए कैलाश मानसरोवर की यात्रा पे बहुत सारे प्रश्न चिन्ह थे, इसीलिए इस क्वेश्चन को जो है ये था ट्रेडिशनल का, लेकिन चूंकि करंट में बना हुआ था, करंट में न्यूज़ इस पे बनी हुई थी, तो इसलिए इस क्वेश्चन को शामिल किया गया। चलते हैं आगे, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स दूसरा लेते हैं। प्लेस इन न्यूज, लगातार न्यूज में है, प्लेस इन न्यूज ध्यान दीजिएगा, जिन लोगों को देना है समय के अभाव में जो लोग नहीं देख पा रहे हैं, प्लीज इस वीडियोस को आप जरूर देख लीजिएगा। जिनको आपको एग्जाम देना है, प्लीज मैं उन लोगों से बड़ा रिक्वेस्ट कर रहा हूं, इस, इस वीडियोस को इसलिए देखें, वॉच करें, क्योंकि ये वीडियोस कहीं ना कहीं उनके पाँच छः क्वेश्चन, सात क्वेश्चन जरूर बढ़ाएंगे। मुझे पूरी उम्मीद है, मैं बार-बार इस बात को लेके कह भी रहा हूँ, रिक्वेस्ट भी आपसे कर रहा हूँ। अच्छा, दूसरी बात कि जो लोग को नहीं देना है उनके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, why it is very important for those people who are not appearing in exam, उनके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? उनके लिए साहब इसलिए इंपॉर्टेंट है कि साल भर आप कैसे पढ़ोगे, ये एक बहुत लंबा एग्जाम है, साल भर का प्रोसेस है, तो आप किस चीज को लोगे। तो प्लेस इन न्यूज, देखिए मैं आपके लिए न्यूज निकाल के ला रहा हूं, तो आप, आप मुझ पर कब तक इस बात के लिए होगे कि मैं थाली सजा के लाऊंगा और आप बैठोगे। आपको न्यूज छांटना आना चाहिए। ये जरूर है <coughs> कि आपको खुद चलना आना चाहिए, मेरे चलाने से नहीं होगा। तो प्लेस इन न्यूज का देखिए, ये प्लेस न्यूज में था और मैंने उस पर क्वेश्चन बना लिया। तो जब आप अखबार पढ़ेंगे या चीजों को पढ़ेंगे तो क्या होगा, आपकी निर्भरता कम होगी, आप खुद से ये समझ सकेंगे कि Geography में आ सकता है, ये इकोलॉजी में आ सकता है, इकोनॉमिक्स में आ सकता है। तो देखते हैं, सवाल देखते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स जो है प्लेसेस इन न्यूज और लोकेशन। स्कालब्रोक को देखते हैं, स्कारबोर्ग, स्कैरबोर सोल, ये एक साउथ चाइना सी में बता रहा है कि साउथ चाइना सी में। फरगना वैली, फरगना वैली बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार न्यूज में बनी हुई है, Central America. Kuril Island, Kuril Island बहुत ज्यादा न्यूज में है, East China Sea. Which of the pair given above is are correctly match? पहला A one and three, two and three, D one two and three. आप लोग थोड़ा समय ले लीजिए और देख लीजिए, आपको अगर ये समझ में आ रहा हो, Scarborough Shoal, Fergana Valley, Kuril Island, Scarborough Shoal. चलते हैं आंसर की तरफ। आंसर हम लोग देखते हैं, आंसर ए है, मतलब पहला खाली मैच है, बाकी फरगना वैली नहीं है, सेंट्रल अमेरिका में Kuril Island East China Sea में नहीं है। अब हम लोग जरा देखते हैं ये स्कैरबो शोल है कहाँ पे, क्या मामला है, स्कैरबो शोल है कहाँ पे और क्या मामला है। देखिए ये स्कैरबो शोल है, ये स्कैरबोरो शोल, ये एरिया है, ये एरिया है, कौन सा एरिया है ये देख रहे हैं, ये साउथ चाइना सी है। अब थोड़ा सा यहां पे याद रखिएगा, ये देखिए पार्सल आइसलैंड्स, जरूरी नहीं है स्कैरबो शोल को ना पूछ के पार्सल आइसलैंड्स पूछ दे कि पार्सल आइसलैंड कहाँ है, क्यों है, ये बहुत विवादित क्षेत्र है।
वर्तमान में दुनिया में सबसे बड़ा विवाद अगर देखा जाए तो पहला जो इजराइल वाला बेल्ट है, इजराइल, लेबनान, सीरिया, यमन, एक बहुत बड़ा विवादित क्षेत्र है और वो चूंकि लंबे समय से विवाद में है और लंबे समय से UPSC उसको पूछ रहा है, लंबे समय से। मेरी बात नोट करिएगा, अगर आप 2013 का ले लें पेपर, 2014 ले लें, 15 ले लें, 16 ले लें, 17 ले लें, लगातार आपको मिलेगा वहां पे इजराइल वाले एरिया से क्वेश्चन जो है। लेकिन अब UPSC थोड़ा सा शिफ्ट कहीं अगर करना चाहेगी तो South China Sea, East China Sea और इंडियन ओशन, विवाद बढ़ रहे हैं, विवाद बढ़ रहे हैं, इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। इसीलिए मैंने आज इसके पहले जो दो क्लासेस हैं उस पर फोकस किया था इंडिया ओशन पे। पार्सल आइसलैंड देखिए यहीं पे है, स्पार्टी आइसलैंड से ये वाला एरिया है। चाइना का नाइन डैश लाइन देखिए, ये अक्सर पूछा जाता है नाइन डैश लाइन किसमें है, तो साउथ चाइना सी में का एरिया आ रहा है। ये स्कारबो सोल है और ये जो स्कारबो सोल है ये क्या है, डिस्प्यूटेड एरियाज हैं। क्या है ये, ये कैसा है, विवादित क्षेत्र है, विवादित क्षेत्र है, ये विवाद है। किसके बीच में विवाद है, तो ये चाइना, चाइना और किसके बीच में है, तो ताइवान के बीच में विवाद है। ये देखिए ये पूरा बेल्ट ये क्या है, ये पूरा चाइना का है, ये देख रहे हैं, ये चाइना, यहां ताइवान, ये विवाद है। स्कारबो सोल को लेके बहुत ज्यादा विवाद है। ऐसा ये विवाद अचानक क्यों इस पूरे साउथ चाइना में सी में आया है, क्योंकि बहुत बड़ा क्षेत्र किसका है, ऑयल का है। बहुत बड़ा क्षेत्र यहाँ पे कौन सा निकल रहा है, नेचुरल गैस का है। ये क्यों ऐसा मिल रहा है, क्योंकि ये छिछला शैलो वाटर है, ये शैलो वाटर है। और आप अगर ज्योग्राफी को थोड़ा सा ढंग से आपने देखा होगा तो जो शैलो वाटर या शैलो सीज हैं वो ऑयल और नेचुरल गैसेस के बहुत बड़े एरियाज यहाँ पे ही मिलते हैं। तो ये है ऑयल और, और दूसरा ये फिशरी का बहुत इंपॉर्टेंट ग्राउंड है, फिशरीज का बहुत इंपॉर्टेंट ग्राउंड है। इंपॉर्टेंट ग्राउंड का मतलब होता है मत्स्यन क्षेत्र है, मत्स्यन क्षेत्र है, और ये मत्स्यन क्षेत्र बहुत अच्छा है। तो आप ये याद रखिएगा, दुनिया में जहां पे भी फूड, फूड ये क्या, ऑयल क्या है, ये फिश क्या है, फूड है ये, और ऑयल क्या है, फ्यूल है। तो फूड और फ्यूल मतलब अगर एफ टू का कॉन्सेप्ट आपको दिखा दुनिया में, एफ टू का, फूड और फ्यूल मतलब भोजन और ये, तो ये डिस्प्यूटेड एरियाज हो जाएंगी, डिस्प्यूटेड एरियाज होंगी, यहां पे डिस्प्यूट होगा। और खासकर ये देखिए संक्रमण जोन पे है, ट्रांजिशनल जोन पे है, ये ट्रांजिशनल जोन है, ये ट्रांजिशनल है। किसके किसके बीच में, एक तरफ चाइना को देख लीजिए, एक तरफ ताइवान को देख लीजिए, इधर ये देखिए फिलीपींस का एरिया है। इनका कहना है कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन इनका विशेष आर्थिक अनन्य क्षेत्र इनका पड़ता है, इनका कहना है इनका पड़ता है, इनका कहना है इनका पड़ता है, इनका कहना है इतना इनका पड़ता है। तो चूंकि उस संसाधनों के लिए, रिसोर्स के लिए दुनिया में लड़ाई चल रही है और इस रिसोर्सेस के कारण ये जो स्कारबोरो शोल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपके लिए बात कर दी। ये स्कारबोरो शोल को एक और नाम जाना जाता है ह्युंगेन दाओ। आप याद रखिएगा, हो सकता है चूंकि ये बहुत ज्यादा न्यूज में रहा स्कारबोरो शोल, तो हो सकता है नाम उसका इस बार बदल दिया जाए, हुंगेन दाओ का नाम दे दिया जाए कि किस सी में है, साउथ चाइना सी में है। फिर साउथ चाइना सी में है तो किसके बीच में विवाद है, तो आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। और उसके बाद जो है डिस्प्यूटेड टेरिटरी किसके किसके बीच में डिस्प्यूट है, तो रिपब्लिक ऑफ चाइना, ताइवान और फिलीपींस के, के बीच में है। तो ये बातें आपको मैंने यहाँ पे फिलीपींस का मैंने बता दी थी कि विवाद है फिलीपींस को लेके, चाइना को लेके और ताइवान को लेके। अब चलते हैं फरगना वैली का। ये फरगना वैली, ये एरिया चलते हैं फरगना वैली, फरगना वैली पे चलते हैं। फरगना वैली पे आपने अगर देखा था तो फरगना वैली पे उसने क्या क्वेश्चन बना रखा है, क्वेश्चन जो है सेंट्रल अमेरिका बना रखा है। और ये एरियाज आपको कौन सी दिख रही है फरगना वैली की? सेंट्रल अमेरिका है क्या? नहीं। सेंट्रल अमेरिका है क्या? और सेंट्रल अमेरिका है क्या? नहीं, सेंट्रल एशिया का एरिया है। <clears throat> सेंट्रल एशिया का एरिया है। देख रहे हैं कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, ताजिकिस्तान है। तो ये कहाँ फरगना वैली है? ये वैली है। अब ये जरा समझिएगा वैली कैसे बनती है। अगर ये माउंटेन्स क्या है, यहां से किसी भी चीज में क्या हो जाए, फोर्स लग जाए, ये फोर्स लग जाए, और यहां से किसी चीज में क्या हो जाए, फोर्स लग जाए, तो बीच में जो डेब्रिस होगा, डेब्रिस, ये जो डेब्रिस है वो क्या है, मलबा है। इस मलबे में क्या होगा, फोल्ड पड़ेंगे, फोल्ड पड़ेगा तो फोल्ड पड़ेगा तो क्या होगा, एक ऊंचा जाएगा और एक नीचे जाएगा, ऊंचा जाएगा नीचा जाएगा। अब देखिए यहां मैं मलबे में पड़ा रहा हूं, ये हो गया, ये, ये, तो ये क्या है, ये एंटीक्लाइंस हैं, ये क्या है, सिंक्लाइंस हैं। मतलब यहां पे क्या है, ये ऊंचा भाग है, टॉप हो गया, और ये क्या हो गया, डाउन हो गया। ये जो डाउन का एरिया है, नीचे की एरिया जो आपको यहां पे मैं दिखा रहा हूं, ये जो डाउन का एरिया है, ये क्या बनती है, वैलीज बनती हैं। Very important, very important valleys का कॉन्सेप्ट है ये। और ये इसी को क्या बोलते हैं, हिंदी में घाटी बोलते हैं, घाटी, घाटी। जब दो तरफ से संपीड़नात्मक बल लगे, कैसा फोर्स है ये, कॉम्प्रेशनल फोर्स है भाई साहब, संपीड़नात्मक। जब, जब दो तरफ से संपीड़नात्मक बल लगे और संपीड़नात्मक बल लगने के कारण मलबों में वलन पड़े और वलन पड़ने के कारण एक भाग उठ जाए और दूसरा भाग धंस जाए, तो उठे हुए भाग को आप क्या कहेंगे, टॉप या माउंटेन कहेंगे। धंसे हुए भाग को आप क्या कहेंगे, वैलीज कहेंगे। ये वैलीज क्यों यहां बन रही है, फरगना वैली क्यों बन गई? <clears throat> ये एरिया तिएन शान है, तिएन शान, तिएन शान का एरिया है, तिएन शान है, ये एरिया तिएन शान का है। और ये जो एरिया है, ये जो एरिया जो मैं बना रहा हूं आपके सामने, ये जो एरिया है वो घिसार, अलाई का एरिया है, गिसार अलाई का। देखिए यहाँ पे नोटिंग मैंने कर दी है आपके लिए, प्लीज आप इसके पीडीएफ को वो कर लीजिएगा। तिएन शान और गिसार अलाई, इसके बीच में फरगना वैली है, फरगना वैली है, और ये जो फरगना वैली का हिस्सा है वो सेंट्रल एशिया में है, और ये सेंट्रल एशिया में हो सकता है सेंट्रल एशिया शब्द न दे, तो आप ये जानते रहिएगा कि कुछ भाग कौन सा पड़ रहा है। देखिए जरा उज्बेकिस्तान का, उज्बेकिस्तान का एक बड़ा भाग जो है वो फरगना वैली का है, कुछ एरिया तजाकिस्तान की भी आ जाती है फरगना वैली में, और कुछ हिस्सा जो है वो किर्गिस्तान का आता है। थोड़ा सा बात यहाँ ध्यान रखिएगा कि कजाकिस्तान इससे क्या है, फरगना वैली से बहुत दूर है, तो हो सकता है कि आपको कंफ्यूज करने के लिए किर्गिस्तान की जगह कजाकिस्तान का नाम दे दें, तो थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखिएगा। याद रखिएगा UPSC में जहाँ पे हाइमेन शब्द होते हैं, मतलब मिलता जुलता नाम हो, मुकुल और शुकुल अगर दोनों हो तो मुकुल और शुकुल हो तो हो सकता है कि UPSC मुकुल की जगह शुकुल को रख दे, तो थोड़ा सा ये इंपॉर्टेंट है। तो कजाकिस्तान की जगह वो किर्गिस्तान का नाम रख दे, तो फरगना वैली का संबंध किर्गिस्तान से नहीं है, यहाँ पे फरगना वैली का संबंध यहाँ पे है। और कैसे ये वैली बन रही है इसका मैंने आपको क्या बता दिया, इसकी मेथडोलॉजी बता दी। मेथडोलॉजी का मतलब होता है कि तौर तरीका या तरीका कैसे ये बना, तो तरीका मैंने आपको बता दिया कि तिएन शान एक तरफ है, एक तरफ गिसार अलाई है, फरगना वैली है, किसके बीच में है, तजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान का एरिया है। तो अब वो वहां पे गलत हुआ। एक और वहां पे पूछ रखा था उसने, क्यूरिल आइसलैंड पूछ रखा था, और क्यूरिल आइसलैंड को उसने क्या बोल रखा था, जरा देखते हैं। क्यूरिल आइसलैंड को बोला था ईस्ट चाइना सी। अब जरा यहाँ पे देखते हैं क्यूरिल आइसलैंड आपको कहाँ पे दिख रहा है, ये ईस्ट चाइना सी का हिस्सा है? नहीं, ये ईस्ट चाइना का हिस्सा नहीं है, ये साउथ चाइना का हिस्सा है। तो ये भी क्या हुआ, ये, ये कथन क्या हो रहा है, ये गलत हो रहा है। ये, ये एरिया जो है, ये सॉरी साउथ चाइना सी नहीं है, ये, ये सी ऑफ ओखोत्स्क है, सी ऑफ ओखोत्स्क और पैसिफिक ओशन का एरिया है। सॉरी ये गलती हो गई मुझसे, मैं माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से। क्यूरिल आइसलैंड ये कमचटका पेनिनसुला और जापान का होकाइडो होन्सू, होकाइडो और कमचटका पेनिनसुला के ऊपर का जो एरिया है that is called as an Kuril Islands, और ये इसका हिस्सा है, न कि ये हिस्सा वहाँ पे है साउथ चाइना। आप देखिए सी ऑफ जापान यहाँ पे है, चाइना सी नीचे जाएगा तो वहाँ से बहुत दूर है क्यूरिल आइसलैंड, और क्यूरिल आइसलैंड हाल में बहुत सारा न्यूज़ में रहा है, तो प्लीज़ आप क्यूरिल आइसलैंड्स को देखते रहिएगा। ये देखिए यहीं पे कमचटका पेनिनसुला है, यहीं पे स्खालिन है, तो थोड़ा सा इन बातों को ध्यान रखिएगा आप लोग जो है। अब हम लोग चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे, which of among the following countries are the part of Horn of Africa. Horn of Africa, horn का मतलब सींग होता है, अफ्रीका की सींग किसे कहते हैं? जिबूती, सोमालिया, तंजानिया, एरिट्रिया। बहुत ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, खाली मैंने रख दिया है आपके लिए। आप देखेंगे तो UPSC से उठाए, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन लेती हो। UPSC union public service commission जितने एग्जाम कंडक्ट कराती है उसका बहुत फेवरेट क्वेश्चन रहा है, किसी जमाने में रहा है। हो सकता है इस बार जो है कोविड में ये उठा के पूछ ले, तो एक बार जो है आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए। Select the correct answer using the code given below. आप सारे क्वेश्चन इतना टफ नहीं बना सकते या ऐसा नहीं बना सकते, इसीलिए मैं क्वेश्चंस को ऐसे रखता हूं कि थोड़ा आप भी इजी हो जाइए, थोड़ा मुझको भी कम उस पर थोड़ा जोर लगाना पड़े। तो अभी हम लोगों ने एक बड़ा क्वेश्चन देखा, क्यूरिल आइसलैंड पे देखा, तो ये हम लोग देखते हैं which among the following countries are part of Horn of Africa. Djibouti है, Somalia, Tanzania, Eritrea. Select the correct answer using the code given below. 1 2 and 3, 3 and 4, 1 2 and 4, 1 2 and 3, 1 2 3 and 4। तो आप इसमें देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन सही है। आप आंसर लगाइए सी और आंसर है ये 1 2 एंड 4। अब जरा हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये क्या है? ये देखिए, ये एरिया है, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा सोमालिया, ये वाला एरिया ये। अब ये क्यों है? ये पेनिनसुला है। पेनिनसुला का मतलब क्या होता है? पेनिनसुला का मतलब होता है, कई बार आप देखेंगे तो तमाम जगह लिखा होगा कि सराउंडेड बाय थ्री, तीन जगह से सराउंडेड हो, किससे हो? वाटर से हो, वाटर से हो। तो देख लीजिए जरा, पहली ये एक जगह है फर्स्ट, ये दूसरी जगह हो गई सेकंड, और ये थर्ड है। तो तीन जगह से पानी से घिरा हुआ है, इसलिए आप उसको पेनिनसुला बोलते हैं। इंडियन पेनिनसुला बोला गया है, पानी से घिरा है, फर्स्ट सेकंड, फर्स्ट सेकंड हो गया, थर्ड हो गया। तो ये यहाँ पेनिनसुला बोला गया। आप जितना भी, आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ग्रीन है, ये इरिटेरिया का एरिया देख रहे हैं आप, इरिटेरिया ये है। जिबूती का एरिया आपको दिख रहा है, ये है। सोमालिया का एरिया दिख रहा है, सोमालिया का, और ये इथोपिया, इसको लेके जो area is the eastern most projection of the African continent, it includes Djibouti, Eritrea, Ethiopia and Somalia. हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। फिर ये कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स है, और ये सारे पेयर्स, ये जितने भी ट्रेंचेस हैं, ये ट्रेंच हैं, सारे ट्रेंच बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लगातार न्यूज में बने हुए हैं। देखिए फिर मैं कह रहा हूं कि क्यों इसका, इस टॉपिक का नाम हम लोगों ने यहाँ पे करंट प्लस ट्रेडिशनल रखा। करंट प्लस ट्रेडिशनल इसलिए रखा क्योंकि ये ट्रेडिशनल के क्वेश्चंस हैं, लेकिन करंट में ये न्यूज में बने हुए हैं, तो इसीलिए इस सीरीज का नाम हम लोगों ने करंट प्लस ट्रेडिशनल रखा। Unacademy की टीम ने मिलकर इसका नाम करंट प्लस ट्रेडिशनल रखा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले 4 तारीख को इसमें से क्वेश्चन जरूर फंसेंगे, क्योंकि फिर कोई एरिया बचती नहीं ना। हम लगातार हम सारी एरियाज को टच कर लिया तो बचेगा ही नहीं कुछ ऐसा कि जो ना पूछा जाए। कंसीडर द फॉलोइंग पेयर्स, तो ट्रेंच देखेंगे, लोकेशन, ट्रेंच कहाँ है जो है, और लोकेशंस कहाँ है। टोंगा पैसिफिक ओशन में है, जावा इंडियन ओशन में है, मिंडानाओ पैसिफिक ओशन में है, साउथ सैंडविच अटलांटिक ओशन में है। Which of the pair given above is are correctly matched? यहाँ पे ये पूछ रहा है कि कौन सा पेयर करेक्टली मैच है। पहला ए ऑप्शन अगर आपके सामने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, पहला, दूसरा और चौथा। बी ऑप्शन देख पा रहे हो दो, तीन और चार। सी ऑप्शन देख पा रहे हो तो एक और तीन, और डी देख पा रहे हो तो एक, दो, तीन, चार। Which of the above given is, और अगर एक चीज और समझिएगा, अगर आपके क्वेश्चंस गलत हो तो घबराइएगा मत, क्योंकि क्वेश्चंस गलत, देखिए यहाँ पे गलत हो, एग्जाम हॉल में गलत ना हो, सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। आपको यहाँ प्रोत्साहित करने के लिए मैं नहीं बैठा हूँ, मैं आपको एग्जाम हॉल में हतोत्साहित नहीं करने दूँगा, ये मैं गारंटी लेता हूँ कि आप एग्जाम हॉल में हतोत्साहित नहीं होंगे। यहाँ पे आप मेरे साथ हतोत्साहित हो रहे हैं, कोई बात नहीं, मैं संभालूँगा, मैं चीजों को बताऊँगा, लेकिन एग्जाम हॉल में घबराइएगा मत, सिर्फ आप होंगे, आपका ज्ञान होगा और कोई नहीं होगा आपके साथ। तो ऐसे में आपकी तैयारी मैं करवाने के लिए यहाँ बैठा हूँ, मैं आपको करवा रहा हूँ trench plus location, which of the pair given above are correctly matched. तो जरा देखते हैं, डी है ऑप्शन, यहाँ पे है D, one two three four are correctly matched. अब जरा देखते हैं इन सबको जो है, जावा ट्रेंच को देखते हैं। जावा ट्रेंच, तो ये एरिया है जावा ट्रेंच का, ये एरिया आप लोग देख पा रहे हैं, ये मेरा जावा सुमात्रा एरिया, ये जावा एरिया का ट्रेंच है। क्यों बन रहा है ये ट्रेंच, तो ये ट्रेंच क्यों बन रहा है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी है, उस प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में एक कन्वर्जेंस का है, एक डाइवर्जेंस का एरिया है और एक जो है ट्रांसफॉर्म का एरिया है। ये जो कन्वर्जेंस का एरिया है ये तीन भागों में और बढ़ता है, कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस है, कॉन्टिनेंटल ओशनिक कन्वर्जेंस है और फिर क्या है ओशनिक ओशनिक कन्वर्जेंस है। अब ये तीन कन्वर्जेंस हैं, इन तीनों कन्वर्जेंस में जब भी बड़ी, जो भी प्लेट क्या करेगी, कन्वर्ज करेगी। मान लीजिए ये दो प्लेटें हैं, यहाँ से दोनों पे बल लग रहा है, कौन सा बल है, संपीड़नात्मक बल है, संपीड़नात्मक कॉम्प्रेशनल फोर्सेस लग रहे हैं। अब इस कॉम्प्रेशनल फोर्सेस के लगने के कारण क्या होगा, जो भारी होगी, जो डेंसिटी में हैवी होगी, मान लीजिए ये पाँच है, मैं ऐसे एग्जांपल ले रहा हूँ, ये तीन है, तो डेंसिटी ये हैवी है तो ये नीचे जाएगी, और नीचे जाएगी तो ये क्या करेगी, एक तरह का ट्रेंच का निर्माण करती है। अब यहाँ ट्रेंच का कौन सा निर्माण है, जावा ट्रेंच है, किसके बीच में है, कहाँ पे है, लोकेटेड कहाँ पे है, <coughs> कौन सा एरिया आपको दिख रहा है, इंडियन ओशन है। फिर कहाँ पे दिख-, किसके बीच में कौन कौन सी प्लेटें हैं, तो इंडियन ऑस्ट्रेलियन प्लेट कहा जा सकता है और यूरेशियन प्लेट है, ठीक है। लोग एकदम एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, तो साउथ ऑफ इंडोनेशिया है, देख लीजिए ये, ये एरिया है साउथ ऑफ इंडोनेशिया। तो मतलब सागर कौन सा है, किस प्लेट के कारण ये बन रहा है और किस एरियाज में ये लोकेटेड है, तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। इसके बाद हम लोग चलते हैं जो हम लोगों ने दूसरी बात की थी यहाँ पे, यहाँ पे इस एरियाज में साउथ सैंडविच का, सैंडविच का करते हैं, सैंडविच ट्रेंच। तो सैंडविच ट्रेंच पे हम लोग देखते हैं the second deepest trench in the Atlantic Ocean. Atlantic Ocean में ये सबसे डीपेस्ट ट्रेंच है, सेकंड। पहले पे प्यूर्टो रिको का ट्रेंच का नाम है, तो थोड़ा सा ये भी आप अपना जनरल अवेयरनेस बढ़ाए रखिएगा कि पहला प्यूर्टो रिको है। अगर अटलांटिक ओशन की बात की जाए, अगर वर्ल्ड में बात की जाए तो समथिंग डिफरेंट है।
अगर यहाँ पे किया जाए कि अटलांटिक ओशन का सबसे गहनतम ट्रेंच कौन था, कौन सा है, तो वो प्यूर्टो रिको है। लेकिन प्यूर्टो रिको ट्रेंच चूंकि बहुत ज्यादा उसमें मतलब न्यूज में भी रहता है और लोग उसको जानते भी हैं, लेकिन सैंडविच ट्रेंच हाल में बहुत तेजी से न्यूज में रहा, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को उठा लिया, सैंडविच ट्रेंच। और ये जो सैंडविच ट्रेंच है second deepest trench in the Atlantic Ocean है प्यूर्टो रिको के बाद। Subduction of the southern American plate है ये, यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो रहा है जरा देखिएगा। ये जो साउदर्न अमेरिकन प्लेट है ये भारी है, ये डेंसिटी हैवियर है। ये साउदर्न अमेरिकन प्लेट क्या कर रही है, प्लेट जो है स्कॉटिया प्लेट है, ये स्कॉटिया प्लेट है, स्कॉटिया प्लेट है। तो दोनों आपस में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। और स्कॉटिया प्लेट के ये जो साउदर्न अमेरिकन प्लेट है ये कहाँ जा रही है, नीचे जा रही है। और इस प्लेट के नीचे जाने के कारण जो है वो क्या बन रहा है, यहाँ पे ट्रेंच बन रहा है। और उस ट्रेंच को फिर हम लोगों ने क्या नाम दिया या दुनिया ने क्या नाम दिया, तो उसको कहा कि सैंडविच ट्रेंच है। तो मैंने आपको ये भी क्लियर किया कि which of, मतलब ये कैसे कन्वर्जेंस से बन रहा है, किन दो प्लेटों के कन्वर्जेंस से बन रहा है। Subduction of the southern American plate, subduction of the southern American plate by the Scotia plate formed this trench as well as archipelago of Iceland. यहीं पे जो है तमाम आर्किपेलागो का मैंने आपको मतलब बताया था कि ये क्या होता है, द्वीपों का समूह होता है, द्वीपों का समूह होता है। तो जो अगर मान लीजिए वो यह न पूछे द्वीपों के, ये हो सकता है सैंडविच ट्रेंच पे न पूछे, स्कोटिया आर्क पे पूछ ले कि कहाँ है, या ये, ये पूछ ले कि कैसा है। तो ये स्कोटिया आर्क का एरिया कहाँ है, साउदर्न अटलांटिक ओशन है, और southern Atlantic that extend the tip of Antarctica, Antarctica तक का ये भाग जो है यहाँ पे आता है। तो ये स्कोटिया आर्क पे भी आप याद रखिएगा कि स्कोटिया आर्क पूछेगा कैसे बना, कैसे बना, तो आपको ये याद रखना है कि ये बना कैसे। तो साउदर्न अमेरिकन प्लेट है और स्कोटिया प्लेट है, दोनों के कन्वर्जेंस के कारण ये प्लेट नीचे गई और नीचे जाने के कारण ट्रेंच बना। उस ट्रेंच को क्या, सैंडविच ट्रेंच। सैंडविच याद रखिएगा, सैंडविच में क्या होता है, सैंडविच अगर आप कभी खाए होंगे, एक ब्रेड हो गया आपका, बीच में क्या है, बीच में आपने मक्खन डाल रखा है, आ, मतलब ये जो आर्थिक स्थिति के हिसाब, हिसाब से आपने जो डाल रखा है, भाई बड़े लोग तो और पता नहीं क्या क्या डाल लेते हैं, लेकिन जो कुछ हमारे जैसे लोग हैं जो सामान्य मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं, तो यहाँ पे देसी घी डाल लेते हैं, खूब देसी घी डाल लेते हैं और गुड़ डाल लेते हैं और इसमें एक ब्रेड और लगा लेते हैं। अब ये क्या हो गया, इन दोनों के बीच में ये क्या हो रहा है, सैंडविच बन रहा है। तो यहाँ पे Atlantic Ocean, southern American plate और इसके क्या इसका नाम है, साउदर्न अमेरिकन प्लेट और स्कोटिया प्लेट के बीच में जो ये आ रहा है, ये कौन सा प्लेट है, स्कोटिया आर्क है, ए, कौन सा बना, सैंडविच बना। तो हम लोग आगे चलते हैं, बहुत न्यूज में रहा है, टोंगा ट्रेंच पे लेते हैं, आपके सामने था टोंगा ट्रेंच।
It is an oceanic trench located कहाँ पे है? साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन पे है, साउथ वेस्ट पैसिफिक ओशन पे है। टोंगा ट्रेंच है, ये देख लीजिए आपके सामने, ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, ये ऑस्ट्रेलियन प्लेट है ये पूरा। टोंगा वॉल्केनिक आइसलैंड्स बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, तो प्लीज आप याद रखिएगा। ये टोंगा है, टोंगा वॉल्केनिक आइसलैंड्स, यहाँ पे टोंगा प्लेट है, ये क्या हो रहा है? नीचे जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, सबडक्शन हो रहा है, और इसी के कारण कौन सा प्लेट बन रहा है? ये टोंगा, टोंगा ट्रेंच बन रहा है। ये deepest trench of the southern hemisphere है, साउदर्न हेमिस्फीयर, और सेकंड डीपेस्ट ऑन अर्थ है। पहला डीपेस्ट कौन सा है? तो फिलीपीन ट्रेंच है, Mindanao trench, also Philippine, also Philippine deep, Mindanao trench and Mindanao deep जो है, तो ये, ये वाला एरिया है। यहाँ पे ये फिलीपींस का है, तो ये एरियाज आप याद रखिएगा टोंगा ट्रेंच के बारे में जो है। आगे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन लेते हैं। Consider the following statements. Great dividing range is located in New Zealand. क्या ये जो पर्वत का नाम लिया जा रहा है जिसको क्या कहा जाता है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ये कहाँ पे है? ये न्यूजीलैंड में है। पहला, एकानगुआ इज द हाईएस्ट जो पॉइंट है, मतलब सर्वाधिक ऊँचा क्षेत्र है, किसका? रॉकीज माउंटेन्स का, रॉकीज माउंटेन का। अभी बहुत चर्चा में रहा है, क्यों? ऑस्ट्रेलिया में, सॉरी आंसर पहले ही बता दिया। Third, Appalachian ranges, Appalachian ranges spread over USA and Mexico. Appalachian जो रेंजेस हैं वो यूएसए और मैक्सिको में दोनों में विस्तार है। तो अगर आप which of the statement given above is are correct, 1 and 2, 1 only, 2 and 3 and none. जरा देखिए कौन सा है answer. Which of the statement given above is are correct, कौन सा है? 1 और 2 है, खाली 1 है, 2 और 3 है, नन है। जवाब होगा आपके सामने जो है, आप देख लीजिए जवाब क्या है आपके सामने, डी आंसर है, नन है। अब जरा नन पे है तो क्यों है, जरा ये ऑस्ट्रेलिया है, क्यों ये सवाल हमने बना लिया, ये सवाल Unacademy की टीम ने क्यों रखा, इसलिए रखा ये सवाल, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि एक चीज़ याद रखिएगा, अभी ऑस्ट्रेलियन फायर दुनिया में बहुत सारी जैव विविधताएं की हानि हुई, तो इसलिए ऑस्ट्रेलिया को जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। ऑस्ट्रेलियन फायर के बाद बाद ग्रेट डिवाइडिंग रेंज पे भी बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं, तो इसका क्षरण हो रहा है, लगातार इरोजन हो रहा है, तो इसलिए ये बहुत है। इरोजन के एग्जाम्पल्स में दुनिया में इसका नाम आ रहा है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल है। अब ज़रा देखिए ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ पे है, तो वो बोल रहा है उसकी न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड इसके नीचे है, नहीं ये ऑस्ट्रेलिया में है, तो it lies in the Australia's, तो ये है। कहाँ से लाइज कर रहा है जरा देख लीजिए, तो ये अपर पार्ट, ये नॉर्दर्न है, ये केप यॉर्क पेनिनसुला है, यहाँ पे, यहाँ से लेके साउदर्न एरियाज तक अगर आप जाने ले जाएँगे तो मेलबोर्न तक है, ये, ये मेलबोर्न तक है। ये इसका ब्रिस्बेन का शहर देखिए ये पड़ा, ये सिडनी पड़ा, ये कैनबरा पड़ा, ये आपका क्या पड़ रहा है ये देखिए, ये मेलबोर्न पड़ा, ये एडिलेड पड़ा। कई बार शहरों का नाम से क्रम पूछ लेता है, नॉर्थ टू साउथ, तो थोड़ा सा याद रखिएगा। हालांकि मैं ट्रिक्स में विश्वास नहीं रखता हूं, क्योंकि ट्रिक्स आपका अक्सर जब ज़रूरत होती है तभी साथ छोड़ते हैं। कर्ण के पास बहुत ट्रिक थी तो उसका समय पे ही साथ उसने छोड़ दिया था। ये ब्रिस्बेन, तो बीएससी आप बोलेंगे, बीएससी एमए, बीएससी और एमए, तो बी फॉर ब्रिस्बेन हो गया, एस फॉर सिडनी हो गया, सी फॉर जो है वो आपका जो है कैनबरा हो गया, एम फॉर आपका मेलबोर्न हो गया, और ए फॉर आपका जो है एडिलेड हो गया। तो ये एरिया है, ये ग्रीन ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का एरिया है। ज़रा आप यहाँ देखिए इस वाले एरिया में, तो ईस्टर्न हाईलैंड्स है, ऑस्ट्रेलिया इज द मोस्ट, इसके सर्वाधिक ऊंची चोटी माउंट कोस्को का नाम है, highest peak of the range है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये कहाँ से है, तो केप यॉर्क पेनिनसुला मैंने पहले ही बताया आपको, यहाँ केप यॉर्क पेनिनसुला से लेके टॉरस स्ट्रेट तक ये पूरा के यहाँ पे टॉरस स्ट्रेट यहाँ बोल रहा है कि it stretches from 3500 kilometre from Darwin Island in the Torres Strait of the northern tip of, यहाँ पे यहाँ पे टॉरस स्ट्रेट से लेके ये बास स्ट्रेट तक फैला हुआ है। ये इसमें अगर आपको देखेंगे तो क्वींसलैंड का पूरा एरिया आता है, न्यू साउथ वेल्स आ जाता है, विक्टोरिया का एरिया, ये देखिए विक्टोरिया यहाँ देखिए न्यू साउथ वेल्स ये लिखा है, ये देखिए न्यू साउथ वेल्स, ये क्वींसलैंड का एरिया देखिए, ये क्वींसलैंड है, ये न्यू साउथ वेल्स का एरिया है, ये विक्टोरिया का एरिया है। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। और ये जो माउंटेन है थोड़ा सा याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। फोल्डेड माउंटेन्स का एग्जाम्पल है, ये फोल्डेड माउंटेन्स का एग्जाम्पल है। फोल्डेड माउंटेन्स के एग्जाम्पल में फोल्डेड माउंटेन्स के लिए क्या मतलब उसमें क्या क्या पाया जाता है, तो लाइमस्टोन, सैंडस्टोन, क्वार्टजाइट, सिस्ट और डोलामाइट। तो ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, limestone, sandstone, quartzite, schist and dolomite. तो ये आपको मैंने आपको ग्रेट डिवाइडिंग रेंज की बात कर दी। थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको एक जनरल अवेयरनेस का इसलिए रखता हूँ क्योंकि कई बार जनरल अवेयरनेस जो है, जीए जो है, आज आप इसको जीके बोलते हैं, ये कई बार क्या करता है, जीएस को प्रभावित कर देता है। मतलब कहने का मतलब ये जो जनरल नॉलेज की बातें हैं, जो जनरल नॉलेज की बातें हैं, ये अक्सर जनरल स्टडीज़ को प्रभावित करती हैं। इसलिए जीके थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आप उसको जानते रहें। देखिए सब ये, अब ये सब रटा हुआ है, ये रटने का कोई बहुत मतलब नहीं है, खाली आपको ये याद होना चाहिए, लगभग लगभग आपको देखते देखते ये चीज़ें याद हो जाएंगी। तो एंडीज जो है लॉन्गेस्ट माउंटेन है, तकरीबन 7000, तो इससे बहुत मतलब नहीं है हम लोगों को। रॉकीज़ का एरिया उसके बाद है, सेकंड है, तो ये आप देख लिए। ये उसके बाद अगर आपने देखा तो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, 3500 किलोमीटर के आसपास है। ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन है, ये भी 3500 किलोमीटर है। उसके बाद यूराल का एरिया आता है, 2500 के आसपास है। उसके बाद एटलस माउंटेन का एरिया आता है, 2500 के आसपास, वो भी है।
अपलेशियन माउंटेन का हिस्सा है 24 के आसपास है, हिमालय 2400 किलोमीटर है। तो जो हिमालय मतलब आप थोड़ा सा याद रखिएगा कि एंडीज जो है वो सर्वाधिक लंबा है, उसके बाद रॉकीज का, उसके बाद ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का। एंडीज को अगर आप ले लेंगे तो साउदर्न अमेरिका, ये ले लेंगे तो नॉर्दर्न अमेरिका, ये ले लेंगे तो ऑस्ट्रेलिया। तो प्लीज़ इस तरह से आप कम से कम स्टार्टिंग के चार पाँच या हिमालय तक के एरियाज को आप जानते रहेंगे कि क्या है। और स्टार्टिंग का कम से कम चार तो आपको ये पता ही होना चाहिए कि ये चार एरियाज हो सकता है वो करेगा क्या, एंडीज और रॉकीज और ग्रेट डिवाइडिंग रेंज को रहने देगा, यूराल, एटलस, अपलेशियन और हिमालय को रख लेगा। तो हो सकता है आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाएं कि नहीं नहीं ये हो सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इन सब चीज़ों पे आप जरा ध्यान रखिएगा, ठीक है। इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि कहीं यूराल माउंटेन्स पे वो न पूछ ले, ये एरियाज पे यूराल पता चला यहाँ से रख दे कि निम्नलिखित में से क्रम आप बताइए कि UPSC ये कर सकता है, ये क्वेश्चन बना सकता है कि क्रम में सर्वाधिक लंबा माउंटेन कौन सा है, उनके क्रम को, फैक्ट को नहीं पूछेगा, क्रम पूछ लेगा। तो यहाँ पे आपको ये याद होना चाहिए कि यूराल ज़्यादा लंबा है, एटलस उससे उससे कम है, अपलेशियन उससे कम है और हिमालय उससे कम है। तो थोड़ा सा ये देखिएगा। एकानगुआ पे हम लोग बात करते हैं। एकानगुआ का एरिया देखिए, मैं आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाऊं तो एक एकानगुआ का एरिया है, एंडीज का माउंटेन है, एंडीज का माउंटेन है, अर्जेंटीना का क्षेत्र है, अर्जेंटीना का एरिया देखिए, ये देखिए यहाँ पे ये बन तो रहा है, आपको चिली लगेगा लेकिन है ये अर्जेंटीना का एरिया। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा याद रखिएगा, it is highest mountain outside of Asia. अगर एशिया से बाहर हम जाएं तो हाईएस्ट माउंटेन है, आप जरा इसका देख लीजिए 6959 पे, तो बहुत ज़्यादा है साउदर्न और वेस्टर्न हेमिस्फीयर पे, तो एकांगुआ पे हम लोग देख लिए हम लोगों ने। उसके बाद हम लोग अपलेशियन माउंटेन्स पे चलते हैं। अपलेशियन माउंटेन्स का जो एरिया है, अपलेशियन माउंटेन्स का, वहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा हुआ था, वो बोल रहा था क्वेश्चन में कि ये यूएसए और मैक्सिको में है, यूएसए और मैक्सिको का शायद नाम लिया था, यूएसए और मैक्सिको में नहीं है, ये टोटली कहाँ पे है, यूएसए और कनाडा में ये एरिया जा रही है। आप जरा देखिए ये, ये पूरा यूएसए का कौन सा भाग है, तो ये नॉर्दर्न भाग ये होता है, ये साउदर्न होता है, ये ईस्टर्न होता है, ये वेस्टर्न होता है। तो ये जो अपलेशियन माउंटेन्स का जो पूरा का पूरा एरिया है, it spread over USA and Canada, not USA and Mexico. थोड़ा सा इन बातों को ध्यान रखिएगा, इस यूएसए और कनाडा पे है। ये कैसा एग्जाम्पल है, तो ये बेस्ट एग्जाम्पल है कॉर्डिलेरा का। और मैंने आपको बताया था कि कॉर्डिलेरा क्या होता है। कॉर्डिलेरा देखिए, कॉर्डिलेरा में कई चीज़ें होंगी, पूरा माउंटेन का रेंज हो जाएगा, कई माउंटेन की श्रृंखला जब होती है उसको कॉर्डिलेरा हम लोग बोल देते हैं। बहुत सारे रेंजेस हो जाएंगे या बहुत सारे माउंटेन हो जाएंगे, रिज हो जाएंगी, तो हम उसको क्या बोलते हैं, कॉर्डिलेरा बोलते हैं। ये पूरा एरिया जो है वो किस लिए अपलेशियन रीजन जाना जाता है। और अपलेशियन माउंटेन का विस्तार कहाँ है, ये किस भाग में है, अमेरिका के किस भाग में है, तो देखिए मैंने ये आपके लिए नॉर्दर्न भाग खींच दिया। ये कौन सा है, तो ये काफ़ी नीचे का भाग है, ये साउदर्न है। ये कौन सा है, ईस्टर्न है। ये कौन सा है, वेस्टर्न है। तो ये जो एरिया है, जो नॉर्दर्न या वेस्टर्न या साउदर्न वेस्टर्न का जो भाग है वो कौन सा अपलेशियन का भाग है। अब ये यहाँ पे कौन सा सागर आप देखेंगे, तो ये अटलांटिक ओशन आप देखेंगे, अटलांटिक ओशन है। इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अपलेशियन माउंटेन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है?
इसका एक बात समझते रहिएगा, दुनिया के ओल्डेस्ट माउंटेन्स में इसका नाम आता है। जैसे अगर आपके यहाँ पे सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट का नाम लिया जाए तो अरावली का नाम आता है, वैसे ही जो है ओल्डेस्ट माउंटेन सिस्टम्स में सबसे ज़्यादा जो नाम है वो अपलेशियन का है। कुछ लोग तो बिलीव करते हैं they are believe to have been formed 480 years ago during the Ordovician period. तो ये उससे भी पुराना है, मतलब अच्छा माउंटेन है। और ये Appalachian mountains in the series of mountain range, ये eastern part of the America, देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, ये ईस्टर्न, सॉरी मैं थोड़ा यहाँ गलत हो गया हूँ, नॉर्दर्न, साउदर्न, ये ईस्टर्न होगा ना, ये ईस्टर्न होगा, ये ईस्टर्न भाग है। Very very sorry, very very sorry, ये ईस्टर्न है, ये, ये वेस्टर्न है। असल में बोलने के क्रम में कई बार चीज़ें जो है जल्दी जल्दी निकल जाती हैं, ये होता है कि इन्फॉर्मेशन हम लोग जल्दी से आपको कवर कर दें। तो ये वेस्टर्न भाग है, ये ईस्टर्न भाग है, तो ये ईस्टर्न भाग में है। प्लीज़ आप इसको नोट करिएगा, यहाँ पे फिर से मैं आपके लिए नोटेड कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा प्लीज़ इन बातों को ध्यान दे दीजिएगा। देखिए मैं फिर से यहाँ पे आपके लिए कर दे रहा हूँ, eastern part of northern America, eastern part है ये, ठीक है। अब हम लोग आगे चलते हैं। सबसे बड़ी बात ये अपलेशियन माउंटेन को आप ये एक चीज़ बात याद रखिएगा अपलेशियन माउंटेन का, क्योंकि ये बहुत न्यूज़ में रहा है, ये बहुत न्यूज़ में रहा है। अपलेशियन माउंटेन जो है ये न्यूज़ में रहा है। और आपको मैं और बता देता हूँ कि जो कोयला है, असल में जो कोयला होता है उसको चार टाइप्स का होता है, एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट होता है, बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट होता है और पीट होता है। एंथ्रासाइट मैं नाम लिख देता हूँ, हिंदी और अंग्रेजी में नाम बराबर होते हैं। बिटुमिनस होता है, लिग्नाइट होता है और ये पीट होता है। तो ये जो कोयले का क्रम मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें कार्बन की मात्रा सर्वाधिक एंथ्रासाइट में पाई जाती है, सर्वोत्तम कोयला होता है। तो यहाँ major deposits of anthracite coal है, ये बहुत अच्छा कोल है, एज वेल एज बिटुमिनस। तो मतलब दुनिया में एंथ्रासाइट कोलों का जो सबसे बड़ा क्षेत्र पाया जाता है वो अपलेशियन माउंटेन है। तो ये बात याद रखिएगा। ये कोल माइनिंग के साथ साथ ये जो है आयरन और जिंक एरियाज, आयरन और जिंक एरियाज के लिए भी जाना जाता है। और 1859 में जब पेट्रोलियम इंडस्ट्री का जब कमर्शियल यूज किया गया था, तो ये जो वेस्टर्न पेनिसिल्वेनिया, ये देखिए ये एरिया, ये एरिया, ये एरिया, ये ही यहीं पे सबसे पहले कमर्शियल यूज जो है तेल का किया गया था। ये 1859 discovery of commercial quantities of petroleum in the Appalachian mountains के कारण ये क्षेत्र स्टेट्स ऑफ पेट्रोलियम इंडस्ट्री भी बना था। तो ये इसलिए आप ये याद रखिएगा अपलेशियन माउंटेन्स को, इसलिए इस, इस सवाल बना। छठवां क्वेश्चन लेते हैं, Radcliffe lines refer to border between India and Pakistan. India and Pakistan, sorry थोड़ा पेन गड़बड़ हो गई।
सवाल है रेड क्लाई, रेडक्लिफ जो है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, इसीलिए क्वेश्चन बना दिया गया। रेडक्लिफ क्वेश्चन यहाँ पे आ जाए। साउथ वियतनाम और नॉर्थ वियतनाम के बीच में ये, ये लाइन है सेवन, सेवनटीन पैरेलल। ये लाइन डिवाइड करती है नॉर्थ, नॉर्थ वियतनाम को साउथ वियतनाम से। जिनेवा एकॉर्ड्स के तहत ये हुआ था। ट्वेंटीथ पैरेलल लाइन कहाँ पे है? लीबिया और सूडान के बीच में है। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, लीबिया एंड सूडान के बीच में है। It is located between बीस नॉर्दर्न और twenty northern latitude between the border Sudan and Libya. Twenty second parallel line किसमें है? इजिप्ट और सूडान के बीच में। थोड़ा याद रखिएगा इस बात को, सूडान और इजिप्ट के बीच में है। ट्वेंटी फिफ्थ पैरेलल लाइन कहाँ पे है? मॉरिटोनिया और माली का क्षेत्र है। उसके बाद अगर हम चलते हैं, ये इस मॉरिटोनिया और माली के क्षेत्र में ये है। तो ये एक क्वेश्चन और लेते हैं, which of the following is the largest island in Asia? Sumatra है कि होन्सू है कि जावा है कि बोर्नियो है? आपको आंसर देना है, आप आंसर दीजिए इसका कि which of the following is the largest island in Asia. अब इसका आंसर अगर हम देखते हैं, इसका आंसर देखते हैं तो Borneo, answer is D, answer is D, this is Borneo. Borneo island है। बोर्नियो में अगर is the third largest island in the world, ये सब largest island in the world है, लार्जेस्ट इन द एशिया भी है, लार्जेस्ट है। ये आइसलैंड है क्या? अब इस आइसलैंड के साथ देखिएगा ज़रा, हो सकता है ये अच्छा नहीं दिया है, कोई बात नहीं। ये देखिए यहाँ पे है, ये है पूरा बोर्नियो आइसलैंड, बोर्नियो आइसलैंड ये देख रहे हैं आप लोग अपने स्क्रीन पे, अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये बोर्नियो आइसलैंड है, ये बोर्नियो आइसलैंड है। और बोर्नियो आइसलैंड में मलेशिया आइस, आ, आ, है, ये इंडोनेशिया है, ये ब्रुनेई का क्षेत्र है, ये ब्रुनेई, मलेशिया और इंडोनेशिया का क्षेत्र है। अब यहाँ पर इस एरियाज में अगर आप देखेंगे तो ये बोर्नियो पे कई बार ये क्वेश्चन हो सकता है कि बोर्नियो पे किन देशों का अधिकार है, तो ब्रुनेई का अधिकार है, मलेशिया का अधिकार है और इंडोनेशिया का अधिकार है। ब्रुनेई, मलेशिया और इंडोनेशिया का। और ये न्यूज़ में क्यों है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो थर्ड लार्जेस्ट आइसलैंड है और ये मलेशिया, ब्रुनेई और इंडोनेशिया इन तीनों का पॉलिटिकल है। कालीमंतन जो इंडोनेशियन पोर्शन ऑफ द है बोर्नियो, ये जो एरिया है इसको कालीमंतन कहा जाता है। ये जो एरिया है पूरा है ये कालीमंतन है, कालीमंतन है, ये जो एरिया है वो कालीमंतन है। और थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखिएगा, 73 पाइस, ये जो इंडोनेशियन जो प्रेसिडेंट हैं जोको विडो साहब, वो इन्होंने अनाउंस किया कि the national capital will move from Jakarta on the island of Java to the province of East Kalimantan on Borneo. ये जकार्ता से मूव करेगी, इसलिए चूंकि ये मूवमेंट है किसका, कैपिटल का मूवमेंट है, और UPSC में कैपिटल के मूवमेंट्स अगर कहीं दूसरा कोई कैपिटल बनता है तो उस चीज़ को पे थोड़ा सा कहीं ना कहीं उनका ध्यान रहता है और वो सवाल बन सकते हैं। मैं आपके सामने list of the major islands of the world लेके आ रहा हूँ। ग्रीनलैंड नॉर्दर्न अटलांटिक में है, New Guinea south west Pacific में है, साउथ वेस्ट पैसिफिक में है, बोर्नियो लोकेशन इसका वे, वेस्ट मिड पैसिफिक एरिया है, इंडोनेशियन का एरिया है बोर्नियो, इसमें ब्रुनेई और मलेशिया दोनों हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर मेडागास्कर को देखें तो इंडोनेश-, इंडोनेशियन एशिया का एरिया है। बैफिन को देखें तो नॉर्दर्न अटलांटिक है, ये कैनेडियन है। प्लीज़ आप इनके लिस्ट को याद रखिएगा, ग्रीनलैंड को ज़रूर से याद रखिएगा, न्यू गिना और बोर्नियो स्टार्टिंग के तीन को कम से कम याद रखिएगा, मेडागास्कर को भी याद रखिएगा। फिर उसके बाद अगर हम चलते हैं तो सुमात्रा है, सुमात्रा स्टार्टिंग का ही ले लेते हैं, सुमात्रा और फिर होंसू। तो थोड़ा कहीं ना कहीं अगर वो हो सकता है कि आपको जो है मेजर आइसलैंड्स पे थोड़ा टेस्ट कर ले और ग्रीनलैंड का नाम हटा दे, क्योंकि ग्रीनलैंड दुनिया जानती है, ग्रीनलैंड को थोड़ा सा हटा दे, पहले को हटा के खाली न्यू गिनी को रख दे, न्यू गिनी को रख दे, <clears throat> न्यू गिनी को रख दे, तो न्यू गिनी है, बोर्नियो का एरिया है, बोर्नियो का एरिया है, तो न्यू गिनी और बोर्नियो के एरिया को आप ले लीजिएगा, ठीक है, न्यू गिनी और बोर्नियो। फिर उसके बाद हम लोग इंडिया का भी यहाँ आइसलैंड सारे कर लेते हैं। Arakan Yoma mountain range of Myanmar, Nicobar islands, Andaman Nicobar islands है। ये माजुली आइसलैंड अगर आप देख सकते हो, माजुली आइसलैंड अगर आपको दिख रहा हो, ये देखिए माजुली आइसलैंड्स, रिवराइन आइसलैंड्स है, रिवराइन आइसलैंड और लार्जेस्ट रिवराइन लैंड है, लार्जेस्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा नदी के द्वारा निर्मित, नदी के द्वारा, नदी के द्वारा निर्मित, निर्मित आइसलैंड है ये, नदी के द्वारा निर्मित आइसलैंड है। Brahmaputra in Assam largest riverine island of the world है, located on Brahmaputra in Assam है, ये ब्रह्मपुत्रा असम पे स्थित है। और भी हम लोग ले लेते हैं तो Sriharikota island Andhra Pradesh, satellite launch centre है हमारा, तो इस पर थोड़ा ध्यान रखिएगा। सैटेलाइट लॉन्च मतलब हम लोगों ने पूरे अगर आइसलैंड की दुनिया को देखा जाए तो जो बड़े आइसलैंड्स हैं वो कर लिया, दूसरा इंडिया के जो प्रमुख आइसलैंड हैं वो देख रहे हैं हम लोग। तो इस तरह से एक रिवीजन भी हो गया और हमने आइसलैंड पे क्वेश्चंस भी कर लिया। श्रीहरिकोटा सैटेलाइट लॉन्च सेंटर है, नारकोंडम आइसलैंड एक्सटिंक्ट है, याद रखिएगा वॉल्केनो वाले फंक्शंस में कि वॉल्केनो जो है एक एक्टिव होता है, एक्टिव होता है, एक्टिव का मतलब सक्रिय, एक पैसिव होता है और एक क्या होता है, एक्सटिंक्ट होता है, एक्सटिंक्ट मृत होता है। ये सक्रिय मतलब क्या है, ये वर्तमान में हो रहा है, मतलब यहां से इरप्शंस क्या हो रहे हैं, हो रहे हैं, वर्तमान में, प्रेजेंट में हो रहा होगा। पैसिव में क्या होता है, मतलब वर्तमान में हो तो नहीं रहा है, नहीं हो रहा है, लेकिन फ्यूचर में क्या हो सकता है, होगा, हो सकता है। मृत में भविष्य, फ्यूचर में ये हो सकता है। और मृत किसको हम लोग बोलते हैं, एक्सटिंक्ट किसको बोलते हैं? एक्सटिंक्ट उसको बोलते हैं जो पूर्व में तो हुआ होगा, वर्तमान में हो नहीं रहा है, प्रेजेंट में नहीं हो रहा है, और फ्यूचर में भी होने की संभावना नहीं है। लेकिन नारकोंडम एक्सटेंट, एक्सटिंक्ट वोल्केनो आइसलैंड बोला गया, लेकिन बीच में इसे क्या था, UPSC ने इसको क्वेश्चन बना रखा था, क्वेश्चन बना रखा था, इसलिए क्वेश्चन बना रखा था क्योंकि ये यहाँ पे क्या है, कुछ वोल्केनिक की एक्टिविटीज देखने को मिली थी। बैरन आइसलैंड डॉर्मेंट है, कताचिव आइसलैंड श्रीलंका के पास है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आइसलैंड है। कताचिव आइसलैंड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विवादित क्षेत्र है, विवादित क्षेत्र है। इंडिया ने पाकिस्तान, इंडिया ने श्रीलंका को दे दिया था, श्रीलंका को दे दिया था, याद रखिएगा इस आइसलैंड को, कताचिव Iceland. Saltland Iceland group of <coughs> Salsette है। मुंबई आजकल बहुत खबरों में है, मुंबई आजकल हर दिन खबरों में है, सबसे ज़्यादा खबरें अगर देखेंगे आप तो मुंबई की चल रही होंगी, मुंबई की चल रही होंगी। तो group of seven Iceland Salsette है, मुंबई उसी से बन के मिला हुआ है। वेलिंगटन आइसलैंड केरला में है, तो ये आपने देखा। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ न्यूमूर आइसलैंड से, न्यूमूर का आइसलैंड से ये एरिया है, ठीक है। गंगा ब्रह्मपुत्रा के डेल्टा के कारण ये डिस्प्यूटेड साइट्स बना, गंगा के कारण ये बन रहा है area on Ganga Brahmaputra delta region, disputed site between India and Bangladesh. Sagar Island यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, West Bengal on the continental shelf of bay, ये देखिए सागर का एरिया है, ये सागर का एरिया है, देख रहे हैं आप। इसी तरह से व्हीलर आइसलैंड है, व्हीलर आइसलैंड उड़ीसा का क्षेत्र है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे लोकेटेड है, ये देखिए ये है व्हीलर है। उड़ीसा का integrated missile test range facility है, integrated missile test range facility है। Hope Island on the coast of Kakinada Andhra Pradesh, यहाँ पे सतीन धव, सतीश धवन स्पेस सेंटर है, होप आइसलैंड्स है। याद रखिएगा UPSC में इस वक्त इस बार के क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि कहीं ना कहीं गतिविधियां बहुत सारी हुई हैं और मैंने आपके लिए ये कवर किया जो है। तो यहाँ पे आज जो है, आज की क्लास हम यहीं पे रोकते हैं और आज की क्लास को हम यहीं तक करते हैं। ढेर सारी शुभकामनाएं आप लोगों को मेरी तरफ से, मुझे सुनने के लिए, मुझे देखने के लिए, जो लोग भी मुझसे जुड़ रहे हैं। देखिए एक इंपॉर्टेंट सीरीज़ चल रही है, कल उम्मीद है कि कल ये क्लास सीरीज़ होगी मैपिंग पे। उसके बाद मैपिंग की सीरीज़ के बाद हम लोग एक स्पीसीज़ पे सीरीज़ करेंगे, इकोलॉजी पे। उसके बाद स्पीसीज़ के सीरीज़ के बाद हम लोग एक सीरीज़ करेंगे इंडेक्स पे, एक सीरीज़ हम लोग कर लेंगे एग्रीकल्चर पे। तो जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, मतलब मेरा ये उम्मीद है मुझे कि कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन के आसपास जो है हम लोग ये इतना रैंडमली जो है फटाफट करके हम निकाल सकते हैं। तो इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you for Unacademy जिसने इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया। मैं धन्यवाद उन सभी लोगों का दे रहा हूँ जिन्होंने लगातार मुझे देखा, मुझे सुना, और मैं आशा और उम्मीद करता हूँ कि वो अपने भविष्य के प्रति जो है वो अपने रास्ता तय करेंगे और आगे बढ़ेंगे, अपने लक्ष्य की प्राप्ति करेंगे। धन्यवाद।